How to add multiple domain in Hostinger, कि आपको अपने वेबसाइट को hostinger में कैसे ऐड करना है, यानी कि Multiple Domain. जैसे गाइज आपको यहाँ पे शो कर रहा है कि यहाँ पे मैंने ये भी डोमेन यहाँ पे ऐड किया हुआ है, ये भी डोमेन ऐड किया, यानी कि पाँच छः डोमेन आपको यहाँ पे शो कर रहे हैं। ये मैंने गाइज एक होस्टिंग पे डोमेन को फाइंड किया, यानी कि एक होस्टिंग पे Multiple Domain को कैसे फाइंड करना है। तो सबसे पहले गाइज हमें क्या करना होता है, जैसे गाइज आपको यहाँ पे शो कर रहा है वेबसाइट पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आपको डोमेन शो कर रहा है, तो आपको अपने hostinger अकाउंट को आपको पहले लॉगिन कर देना है। जैसे हम लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे इस तरह का शो करेगा एंड यहाँ पे होस्टिंग करके आपको शो करेगा एंड जो भी होस्टिंग आपने बाय किया हुआ है उस होस्टिंग का गाइज आपको यहाँ पर नाम शो करेगा। जैसे गाइज आपको यहाँ पे शो करा प्रीमियम Web Hosting. उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करना है एंड मैनेज पे क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको थ्री डॉट डॉट शो करेगा। थ्री डॉट डॉट पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे ऐड वेबसाइट, तो ऐड वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज अगर आपका यहाँ पे यहाँ पे आपको शो कर रहा है what is your website type, कि आपकी वेबसाइट किस टाइप का है, तो आपको अगर इनको सेलेक्ट करना आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज गाइज आप यहाँ पे स्किप पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे आपने स्किप पे क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आगे एक Migrate website, उसके बाद सेकंड आगे गाइज यहाँ पे क्रिएट न्यू वेबसाइट। तो हमें क्या करना है guys, create a new website करना है। तो आपको क्या करना है, क्रिएट ए न्यू वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको शो करेगा वर्डप्रेस और होस्टिंग। तो हमें क्या करना है गाइज, हम वर्डप्रेस वेबसाइट को क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे। तो आपको वर्डप्रेस पे क्लिक करना है। अब वर्डप्रेस पे क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको शो करेगा कंटिन्यू और उसके बाद आपको यहाँ पे शो करेगा स्किप, तो आपको स्किप पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइज अगर आपके पास पहले से डोमेन है आपको इस पे क्लिक करना, और अगर आपके पास डोमेन नहीं है आपको डोमेन भी बाय करना है तो उसके लिए गाइज आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना है बाय ए डोमेन। तो हमारे पास पहले से डोमेन है तो मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा। अब सेलेक्ट करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको डालना होगा डोमेन नेम। तो फॉर एग्जांपल गाइज मैंने तो इस पे अपने जितने भी डोमेन है सारे फाइंड किया हुआ, तो कोई सा भी एक डोमेन को हम यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं। तो जैसे गाइज मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कैनवा, ठीक है, कैनवा डॉट कॉम, ठीक है। ये फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको उस डोमेन को यहाँ पे डालना है जो डोमेन आपने बाय किया हुआ। तो कैनवा डॉट कॉम मैंने डाल दिया। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइज अब आपको शो करेगा गाइज यहाँ पे नेम सर्वर। तो आपको क्या करना है, नेम सर्वर आपको यहाँ से कॉपी कर देना है और जहाँ पे भी आपने डोमेन को बाय किया हुआ है तो आपको वहाँ पे नेम सर्वर डाल देना है। जैसे गाइज आपको शो कर रहा है कि गोडैडी मेरा डोमेन है, यहाँ पे है digital U K zero seven dot com and यहाँ पे गाइज आपको नेम सर्वर शो कर रहा है। तो मैंने यहाँ पे नेम सर्वर डाला हुआ है। तो जैसे मैं यहाँ पे चेंज नेम सर्वर पे क्लिक करूंगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेम सर्वर मैंने डाला हुआ है, ठीक है। तो ये दो नेम सर्वर गाइज आपको जो शो कर रहा है इनको आपको डाल देना है। अब नेम सर्वर डालने के बाद गाइस आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब जैसे हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको दिखा जा रहा है कि ऑलमोस्ट there, यानी कि हमारा जो यहाँ पे हमने वेबसाइट को पॉइंट किया हुआ वो गाइस यहाँ पे ऐड हो चुका है।
अब आपको यहाँ पे कनेक्ट your domain, आपको डोमेन को कनेक्ट करना है, क्योंकि गाइस ये जो कैनवा डॉट कॉम है ये पहले से एक वेबसाइट है, डिज़ाइन की वेबसाइट है, इसलिए गाइस ये कह रहा है कि आपको कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे गाइस आपको क्या करना है, जैसे आप कनेक्ट कर लोगे यहाँ पर नेम सर्वर डाल दोगे। नेम सर्वर डालने के बाद गाइस आपको यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करना है। अब जैसे हम यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद गाइस आपसे पूछेगा कि आपका जो डोमेन है किस पे है। तो जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ गोडैडी, तो let's start पे आपको क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको बोला कि change to Hostinger name server. तो जैसे मैंने आपको बोला कि आपको क्या करना है, यहाँ से आपको कॉपी करके यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। ये डालने के बाद गाइस आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो फिनिश पे आपको जाना होगा एंड उसके बाद गाइस आपकी जो वेबसाइट है hostinger में फाइंड हो जाएगी। यानी कि गाइस एक hostinger में आपके Multiple Domain गाइस फाइंड हो जाएंगे। यहाँ पे जैसे गाइस आपको शो करा, मैं वेबसाइट पे जाऊंगा एंड इतने सारी वेबसाइट गाइस यहाँ पे फाइंड है। और यहाँ पे गाइस अभी मैंने जो कैनवा डॉट कॉम फाइंड किया वो भी आपको यहाँ पे शो कर रहा है। एंड डोमेन not connected, कि ये बोला कि डोमेन not connected यानी कि हमने नेम सर्वर को नहीं डाला हुआ। ये गाइस मैंने आपको एग्जांपल के लिए बताया। और जो मेरी वेबसाइट है आपको यहाँ पर शो कर रहा है digital U K zero seven dot com, ये वाली वेबसाइट गाइस मेरी गोडैडी में एंड यहाँ पे मैंने नेम सर्वर डाला हुआ है, ठीक है। तो आपको शो कर रहा है यहाँ पे digital U K zero seven and यहाँ पे नेम सर्वर भी डाला हुआ है। तो ऐसे करके गाइस आप नेम सर्वर को डाल सकते हैं एंड अपनी वेबसाइट को hostinger में फाइंड कर सकते हैं। इनकी Multiple Domain को आपको अपने hostinger अकाउंट में फाइंड करना है एंड इसके बाद आपको वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर देना है। और अगर आपको hostinger से कोई भी डोमेन या होस्टिंग बाई करना है तो गाइस मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप बाई कर सकते हैं। एंड कूपन कोड भी गाइस मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके गाइस आपको कुछ परसेंट ऑफ मिल जाएगा, यानी कि डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब करना है एंड गाइस फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस आप लोगों का अपना ध्यान रखना होगा। जय हिंद, वंदे मातरम।